हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो डाली थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि मैंने अपनी पंद्रह साल पुरानी की गाड़ी की जो fitness है वो कैसे करवाया, उसका प्रोसेस दिखाया था। तो उसको लेके काफ़ी सारे हमारे व्यूवर्स के मैसेज आ रहे थे और कमेंट्स भी आ रहे थे कि उनके पास भी पंद्रह साल पुरानी गाड़ी है, वो भी रिन्यू करवाना चाहते हैं, उनके काफ़ी सारे डाउट्स थे। तो उसी डाउट्स को क्लियर करने के लिए मैंने आज ये वीडियो बनाने जा रहा हूँ। सो I hope ये आप पूरी वीडियो देखोगे। सो दोस्तों, आपको बता दूं, अगर आपके पास भी है पंद्रह साल पुरानी गाड़ी, आप उसको रिन्यू करवाना चाहते हो तो बहुत ही सिंपल सा तरीका, आप परिवहन की वेबसाइट पे जाके और वहाँ पे जाके आप एप्लीकेशन लगा सकते हो रिन्यूअल के लिए। और जो उसकी फ़ीस रहती है, कार्स की जो फ़ीस है वो तकरीबन छः हज़ार दो सौ पचपन रुपये है, जिसका कि मैंने आपको ब्रेकअप जो था लास्ट वीडियो में दिखा दिया था, जिसमें कि तकरीबन पाँच हज़ार रुपये जो रहती है एप्लीकेशन फ़ीस रहती है। उसके बाद eight hundred rupee something fitness test रहते हैं, then उसके बाद smart card fees and shipping charges something रहते हैं। तो छः हज़ार दो सौ पचपन लमसम ये फ़ीस लगती है। उसके बाद क्या होता है, फ़ीस अप्लाई करने के बाद आपको कुछ दिन बाद फॉर्म ट्वेंटी फाइव जो होता है उसका प्रिंट आउट निकाल के आपको fitness के लिए शेड्यूल बुक करना पड़ता है। Then schedule book करने के बाद आपको fitness टेस्ट सेंटर विजिट करना पड़ता है। तो fitness test centre visit करने से पहले आपको इंश्योर करना चाहिए, करना होगा कि आपकी जो गाड़ी की लाइट्स हैं, लाइक आपकी हेडलाइट्स हैं, फॉग लैम्प्स हैं, इंडिकेटर्स हैं, प्रॉपर वर्क कर रहे हों, low beam high beam proper work कर रही हो, कोई गाड़ी का विंडशील्ड या मतलब कोई डैमेज ना हो, क्रैक ना हो उसमें, क्योंकि अगर गाड़ी को कोई विंडशील्ड में क्रैक होगा तो सीधी रिजेक्ट कर देते हैं वो। सेकेंडली ये है कि आपकी जो गाड़ी का इंजन नंबर, चेसी नंबर है वो प्रॉपर दिख रहा हो, कहीं से टेम्पर्ड ना हो। और सेकेंडली ये है कि आपकी गाड़ी स्मोक ना कर रही हो, वाइट ब्लैक स्मोक किसी भी तरह का स्मोक ना कर रही हो। और उसके बाद आपको क्या करना है, फॉर्म ट्वेंटी फाइव ए जो फॉर्म ट्वेंटी फाइव होता है वो उसका प्रिंट आउट निकाल के आपको fitness test centre visit करना है। Then जो एम वाई एम वी आई होता है, मोटर व्हीकल इंस्पेक्टर, वो आपकी गाड़ी को इंस्पेक्ट करेगा प्रॉपर चला, अगर उनकी मर्जी मूड पे डिपेंड करता है, वो चला के देख भी सकता है। बाकी वो इलेक्ट्रिकल पार्ट्स वगैरह चेक करते हैं, तो वो देखेगा सारी आपकी गाड़ी अगर रोड पे चलने लायक होगी तो वो जस्ट उसका जो इंजन नंबर होगा और चैसी नंबर होगा उसको मैच करके ट्रेस करके फॉर्म ट्वेंटी फाइव ए पे मार्क करके स्टैंपिंग करके आपको दे देगा। और इसके साथ ही आपको ये भी बता दूंगी, आपकी अगर प्राइवेट व्हीकल है और अगर कम चलती है तो ऑब्वियसली आपकी गाड़ी मतलब fitness test पास कर ही लेगी, तो उसमें कोई मतलब ये डाउट नहीं रहेगा कि नहीं होगी। अगर आपकी गाड़ी है मतलब बहुत डैमेज है, नहीं चलने लायक है या स्मोक कर रही है, तो वो यार रिजेक्ट होगी होगी, उसमें तो पॉसिबिलिटी है ही है। तो बाकी प्रोसेस बिल्कुल सिंपल है। जब अगर आप मोटर fitness टेस्ट में आपकी गाड़ी जो उसका टेस्ट है वो पास हो जाती है, एम वी उसको अप्रूव अप्रूवल दे देता है। Then जो आरसी का स्मार्ट कार्ड है वो कुछ दिन बाद, लाइक बीस पच्चीस दिन बाद उसका स्मार्ट कार्ड बाय पोस्ट आपके जो कम्युनिकेशन एड्रेस जो आपने दिया होगा या रजिस्टर्ड एड्रेस जो भी आपकी आरसी के ऊपर होगा उस एड्रेस पर डिलीवर हो जाएगी। तो ये सिंपल सा स्टेप है। अभी एक क्वेश्चन ये आ रहा था कि अगर मान लीजिए आप आ, कि, कि किसी और स्टेट की गाड़ी किसी और स्टेट में fitness टेस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो fitness टेस्ट होता है ना ये डिस्ट्रिक्ट वाइज होता है। मान लीजिए अगर आप जलंधर में रहते हो, आपकी गाड़ी जलंधर में रजिस्टर्ड है तो आपका जो fitness test होगा विद इन जलंधर डिस्ट्रिक्ट में होगा। जलंधर डिस्ट्रिक्ट का जो एमवीआई का वही अप्रूवल देगा। ये नहीं होगा कि आप जलंधर की गाड़ी है अमृतसर या लुधियाना में fitness के लिए अप्लाई कर दो, ये नहीं हो पॉसिबल हो पाएगा। जिस भी एड्रेस पे आपका आरसी का एड्रेस, जिस भी आरसी के ऊपर आपके जो भी एड्रेस मेंशन है उसी डिस्ट्रिक्ट के ऊपर आपकी गाड़ी रजिस्टर्ड होगी। और एक भाई का मैसेज आ रहा था कि वो चंडीगढ़ से हैं तो, तो वो punjab में आ जाएंगे, तो ऑब्वियसली यार डिस्ट्रिक्ट वाइज होती है तो स्टेट का तो मैटर ही नहीं है। अगर डिस्ट्रिक्ट जिस भी डिस्ट्रिक्ट में आपकी गाड़ी रजिस्टर्ड है तो वहीं पे आपकी गाड़ी fitness के लिए आपको शेड्यूल बुक करना होगा। एक भाई का ये क्वेश्चन था कि उनके पास गाड़ी है, वो दिल्ली नंबर है लेकिन वो punjab में चला रहे हैं, तो क्या वो गाड़ी के लिए 15 साल पुरानी गाड़ी के लिए Renewal अप्लाई कर सकते हैं? तो दोस्तों आपको बता दूं कि अगर आप किसी और स्टेट की गाड़ी punjab में लेके आते हो तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको एज पर लॉ एनओसी लेके अपने जो भी स्टेट या डिस्ट्रिक्ट है वहाँ से आरटीओ न्यू नंबर अप्लाई करना होता है उस गाड़ी का। Then उसके बाद ही आप एज़ पर लॉ उसको चला सकते हो, एज अगर आप लोकल में चलाना चाहते हो। सो अगर आपके पास दिल्ली नंबर गाड़ी है तो I think मेरे को नहीं लगता कि वो Renewal हो पाएगी, क्योंकि यार दिल्ली में तो ऑब्वियसली 10 और 15 साल का रूल चल रहा है, बट वो नहीं हो पाएगी। अगर फिर भी आप करवाना चाहते हो तो I think आप एक बार दिल्ली की जो है आरटीओ वहाँ पे एक बार कॉन्टैक्ट जरूर कर लें, तो वो होपफुली वो आपको थोड़ा बता देंगे इस बारे में। पर I think यहाँ पे मेरे को लगता है ये आपकी गाड़ी रजिस्टर्ड नहीं होगी, क्योंकि आपका जो एड्रेस होगा punjab का और गाड़ी आपकी जो है दिल्ली में, और अगर दिल्ली में गाड़ी आपने ट्रांसफ़र नहीं करवाई है फर्स्ट ओनर जो भी उसका प्रीवियस ओनर था, तो ऑब्वियसली आपकी गाड़ी वहाँ पे Renewal नहीं होगी। क्योंकि यार सिंपल है, दिल्ली में तो फर्स्ट ऑफ ऑल 10 साल और 15 साल का रूल है, तो 15 साल तो पुरानी तो गाड़ी वैसे नहीं चलने दे रहे। अगर आप कोई punjab या हरियाणा की 15 साल पुरानी गाड़ी वहाँ पे लेके चले जाते हो और इनकेस आपको पुलिस वाला रोक लेता है तो वो तो सीधी सीज और या उस पर आपको भारी भरकम जुर्माना पे करना पड़ता है। तो ऑब्वियसली जो दिल्ली नंबर गाड़ी आप दिल्ली में, हरियाणा में, punjab में, किसी भी अदर स्टेट में चला रहे हो तो वो तो पॉसिबल नहीं है कि वहाँ पे दोबारा से आप Renewal के लिए उसको अप्लाई कर सको। सो ये कुछ थे फॉर्म। और इसके साथ ये भी पड़ता है कि fitness test में क्या क्या लेके जाना पड़ता है। तो fitness test में आपको बता दूं, फर्स्ट ऑफ ऑल जब आपने एप्लीकेशन को लगाना है तो आपके जो डॉक्यूमेंटेशन है वो कंप्लीट होने चाहिए और उसका स्टेटस ऑनलाइन अपडेट होना चाहिए, लाइक आपका आरसी सर्टिफिकेट और इंश्योरेंस और इसके साथ ही पोल्यूशन जो है वो अपडेट होना चाहिए ऑनलाइन। Then उसके बाद ये एप्लीकेशन लिखाएँ। और fitness test में जब गाड़ी लेके जाओगे तो ये सारे जितने भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है साथ में कैरी जरूर कर लें, क्योंकि एमवीआई कभी कभी इंस्पेक्ट कर लेता है और ऑनलाइन जो नहीं अपडेट होगा तो वो तो रिजेक्ट ही होगी, क्योंकि उस पर रिजेक्शन लग जाएगा कि आपका आरसी मतलब इंश्योरेंस नहीं है या आपका पोल्यूशन नहीं है। तो जब भी आप एप्लीकेशन लगाएं तो उससे पहले जो आपके डॉक्यूमेंट हैं, म्यूटेशंस हैं लाइक इंश्योरेंस एंड पोल्यूशन, वो ज़रूर करवा लें।
सो, दोस्तों ये थे कुछ आपके डाउट्स जो मैंने आपको कोशिश की है क्लियर करने की। इसके अलावा अगर आपकी कोई और क्वेरी हो तो आप मैसेज में या कमेंट्स में मेरे को छोड़ सकते हो। बाकी Instagram का हैंडल है मेरा ऑफिशियल Manik Gupta, वहाँ पे जाके Instagram पे मैसेज कर सकते हो। और इसके साथ ही अगर आपके पास है कोई गाड़ी, आप उसका रिव्यू शेयर करना चाहते हो या ओनरशिप रिव्यू शेयर करना चाहते हो हमारे चैनल पे, तो हम करेंगे आपकी वीडियो का रिव्यू अपने चैनल पे शेयर। तो आप मेरे को Instagram पे मैसेज जरूर करें। सो मिलते हैं दोस्तों जल्दी एक ऐसी और वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, thank you so much.